जब जगड़े हो रहा थे तुम गुजरात में क्यों नहीं थे? मैं नहीं था इसलिए तो जगड़े हो रहे थे भाई मेरी जान, मेरी अजीज, मेरे बुज़ुर्ग ये बस इतना बता दे मुझे तुने पहला मजस्मा उठाया था तो उससे क्या मतलब है? मैं बताता हूँ, अभी मैंने बताया नहीं है तुमें, ये मैंने इंटर्विव से पहले तुमें कहा था कि पहला मज़स्मा बनाया नहीं उठाया था अब उठाने से लोग क्या समझती हैं कि चोरी चोरी की है इसने पाप किया है अन्याय किया है नहीं ऐसी बात नहीं है चोरी नहीं थी खस्ताहाल था परिशान था भूख से बिलक रहा था जेब में माउज़े था जो तूंग कर रहा था और दूसरी जेब में सिर्फ एक रेड़ बुक थी और वो तकलीफ दे रही थी सिर्फ एक रेड़ बुक पूछो क्यों नहीं पूछो पूछना पड़ेगा नहीं पूछना पड़ेगा तूछना पूछना पड़ेगा पूछो जिन्दगी में पता नहीं तुम्हें दुवारा मौका मिले ना मिले पूछो हम तुमसे कहते हैं पूछो बाखुदा मुभबत के दुश्मन नहीं पूछो के वरेट बुक हमें क्यों तंकर रही थी आर्टिस्ट पागल जुरूर होता है दिवान भी होता है पागल दय पुत्र और पागल दे पुत्र मने एक सवाल की आये पहला बुजस्वा कब बनाया मैं और कुछ तुम्हारी आखों में कुरोद देख रहा हूं कर सच्चाई का सामन करना बहुत मुश्किल काम है बहुत मुश्किल सच बात करनी चाहिए क्योंकि सत्य में विजयते हैं रवी याद रखना हमेशा सत्य में विजयते हैं पता नहीं कि मेरी आखो में क्या देख रहे हैं सत्य में भी विजयते हैं तुम इस्तार देखो मैं देखता हुँ उसको सर बहुत भला लगा आप मेरे मेमान है, सो तो हैं, और मेजबान का ये हक है, कि वो मेमान की इज़त करे, आओ भगत करे, उसको आपको बिठाए, मैंने आपको आँखों पर बिठाया, बड़ा भक्ती भाव है आपका, अगर आपने इसा किया है, बड़ा भक्ती भाव है, और ये भक्ती शाली ही लोग करते हैं ये, बहुत बहुत धन्यवाद जी, मगर मैं आपसे ये कह रहा हूँ, कि मुझे सिर्फ इतना बता दे, कि पहला जो मजस्सिमा आपने बनाया, वो क्या था, वो आपने शुरू किया था, जी, तुम्के प्रोग्राम खात्म होने थोड़ होए थे, एक गली, कल्यूक, कल्यूक था, एक हाहाकार मची हुई थी, भूख, प्यास, परिशानी, समय बीता जा रहा था, समय बीता जा रहा था, हम वहां भाढ़े थे, ऐसा लग रहा था, जैसे हम कई यूगों से यहां खड़े हैं, केबल भूख सता रही थी, अब क्या होता है ऐसी चीज़ में ग्यान होता है कुछ चीज़ों का ग्यान होता है अब क्या देखते हैं उसी परेशानी में एक बालक खड़ा हुआ है एक गाए वहां से आती है अब गाए की चाल में एक वकार है उसकी आँखों में एक करोध है गाए थी बैल था गाए थी हमें ठीक से याद नहीं है क्योंके अंधेरा था वहां गली में सामने से आई तो गाय होगी अंधेरा था ठीक याद दिलाये तुमने अंधेरा था ना पीने को पानी था ना खाने को कुछ रोटी थी ना रोशनी थी वस एक दिया था कि जो टिम्तिमाय जाता था और उस तिम्तिमाते हुए रौशनी में हमने क्या देखा कि गाय आ रही है अच्छाहे तुमसे बहल समझ लो ये गाय ये गाय अगर सामने से आ रहे थीं तो गाय होगी चलो माने लेते हैं गाय आ रही थी अब वो आती है और हम रुख जाते हैं वो हमें देखती है हम उसे देखते हैं अब हम दोनों एक दूसरे को देख रहे हैं उसकी आँखों में करोध है मेरी आँखों में भूक है और कुछ करने की प्रणा है अब क्या देखते हैं कि अचानक गाये ने अपना रुख मोड़ा और अपनी पूछ हमारी और की और फिर उसने जी भर के किया गोबर आप पर जमीन पर तसलसल तोड़ देते हो विजय तसलसल तोड़ देते हो तुम तो अब क्या हुआ कि गाए ने जी भर के किया सुनो मेरी बात, आर्टिस्टिक बात कर रहा हूँ, आर्टिस्टिक बात कर रहा हूँ, अब गोबर का जिकर कर रहा है, इसमें आर्टिस्ट का से बस्याँ, यही तो विपता है, यही तो विपता है, इसी विपता को सुनो, ग्यान लो, ग्यान लो, सीख लो कुछ, सबा सब कर वादी है हमारी, सीख लो कुछ अब क्या है कि जी भर के गाये ने किया गोबर अब मुहें देख रहा हूँ गाये चली गई दक्षिन की और गाये चली गई, मेरा मुँ उत्तर की तरफ है और भितर गोबर और भीतर गोबर क्या खुब कहा हमने सुना यह तुम कभी भी हो भीतर गोबर बहुत अच्छा तो अब क्या है देखते हैं अब गोबर पे जो हमारी नजर पड़ी अब थे तो हम बच्पन से ही आर्टिस्टिक मॉइंडेट वो जो गोबर का पॉस्चर था उसमें हमें एक कला नजर आई हमने क्या किया अब ढूनते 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 समय गुजर रहा था ऐसा लग रहा था हम कई यूगों से यहाँ पर खड़े हुए हैं एक पटरा हमें मिला वो पटरा हमने लिया और उस गोबर को जिस पॉस्चर में था थोड़ा सा सूखने के बाद हमने यूं करके पटड़े को डाला और उस गुबर को इस पटड़े पे बड़े ध्यान से हमने रख दिया अब देखना ही ये है कि वो आख कहां से पईदा होती है वो आख कहां से लाता है मनश जिसमें कुछ खाब होते हैं सपने होते हैं जो सपने बुनता है अब क्या है कि वो गोबर को लिये वे एक बालक चला जा रहा है घर पहुंचता है अब घर पहुंचके मैंने देखा कि जैसे जैसे वो सूकता जा रहा है उसका पॉस्चर चेंज होता जा रहा है जो चीज कहीं से उठी भी थी, वो कुछ दब गई है, किसी जगा से कुछ निकल आया है, हमने का यही तो कला है, गेर लो इसको, अब हमने क्या क्या दूसरे दिन एक बालक की चतुराई देखिए, क्या देखिए बालक की चतुराई देखिए कि हमने वो पटड़ा लिया और उसे भटी में डाला खोब गरम किया उसे और इतना गरमाईश दी उसको इतना ताप लगाया उस पे गोबर पे कि वो अकड़ गया अकड़ के मेरे भाई एक नया पॉस्चर सामने आया